ऋण एवं अग्रिम को दो भागों में फिर से विभक्त किया गया है। पहला है मांग ऋण और फिर है अवधि ऋण। देखिए बच्चों, इस नाम से ही स्पष्ट है, जैसे कि मांग ऋण इसे इसलिए कहा जाता है क्योंकि जो बैंक्स हैं वो इन ऋणों को मांग सकती है। अब ये जो ऋण है किन बेसिस पे या किन चीज़ों की जमानत लेकर के जो है ऋण देती हैं व्यक्तियों को, तो वो एफडीज रख लेती हैं या गवर्नमेंट की सिक्योरिटीज़ रख लेती है, या अगर उनका कोई टर्म प्लान चल रहा है बीमा का तो वो उसको एज ए सिक्योरिटी रख लेती है और उसके बदले क्या करती है, ऋण देती है। और चूँकि बैंक एक किसी भी समय मांग कर सकती है उन ऋणों को पूरा करने की, इसलिए हम इसे मांग ऋण कहते हैं। अब जब हम अवधि ऋण की बात कर रहे हैं तो जैसे कि नाम से ही स्पष्ट है कि ये जो ऋण होते हैं एक ड्यूरेशन के लिए, अवधि के लिए दिए जा सकते हैं। त्रैमासिक हो सकता है, छः मासिक हो सकता है, या साल भर का हो सकता है, दो साल का हो सकता है। तो इस बेसिस पे इन ऋणों को दिया जाता है और उनकी कालावधि के अनुसार ही दिया जाता है। और इसमें जो जमानत होती है, या तो मशीनें होंगी, स्कूटर होगा या मकान होगा, मतलब उनकी खुद की जो संपत्ति होती है, व्यक्तिगत संपत्ति व्यक्ति की, उस बेसिस पे यहाँ पे ऋण दिए जाते हैं। जो अंतिम ऋण देने का कार्य आता है वो है विनिमय पत्रों का क्रय व कटौती करना। अब इसके अंतर्गत क्या होता है, ये जो है बैंकों द्वारा पेशगी धन देने का यह नया तरीका है या एक और तरीका है हम कह सकते हैं। विनिमय पत्रों की अवधि जो होती है वो पूर्ण होने से पहले ही उन पर ऋण दे दिया जाता है व्यापारी वर्ग को या व्यक्ति को। अब इस पर जब भुगतान होता है उसमें जो कटौती होती है, जैसे कि एफडी में मैंने बताया कि क्या होता है, जब वो विनिमय पत्रों पर ऋण दिया जाता है तो बचे हुए समय का ब्याज काट दिया जाता है और बचा हुआ अमाउंट दे दिया जाता है। सेम उसी कॉन्सेप्ट पे यहाँ पे क्या होता है, जो विनिमय पत्र हैं उन पर क्या होता है, अवधि के लिए क्या दिया जाता है, एक अवधि के लिए, निश्चित अवधि के लिए ऋण दिए जाते हैं। और जो विनिमय पत्र हैं अगर अवधि पूर्ण होने पर धनराशि को वसूल कर लिया जाता है। जैसे ही उस विनिमय पत्र की जो है अवधि पूर्ण हो गई उसके बाद उस धनराशि को वसूल कर लिया जाता है बैंकों के द्वारा। और यहाँ पर जो ब्याज की दर होती है वो जो मार्केट रेट चल रहा है उसी के हिसाब, मतलब बाज़ार में जो ब्याज की दर चल रही है उसी बेसिस पे क्या होती है, यहाँ पर जो बैंक हैं इन अकाउंट होल्डर्स को क्या करती है, ऋण देती हैं या लोन प्रोवाइड करती हैं। तो बच्चों इस तरीके से हमने व्यापारिक बैंकों के पहले कार्य यानी प्राइमरी फंक्शन को जाना, जिसे दो भागों में बांटा गया था। पहला था जमा स्वीकार करना और दूसरा था ऋण देना। जमा स्वीकार करने में हमने क्या क्या देखा? जमा स्वीकार करने में हमने देखा कि हमने एफडीज़ की, करंट अकाउंट्स के थ्रू और सेविंग अकाउंट्स के थ्रू, साथ ही साथ रिकरिंग डिपॉजिट के थ्रू और मल्टी ऑप्शन डिपॉजिट अकाउंट के थ्रू हम क्या करते हैं, बैंकों में पैसा जमा करते हैं या पैसे को बैंक, व्यावसायिक बैंकें जो है वो स्वीकार करती हैं। और जो दूसरा फंक्शन था या दूसरा कार्य था ऋण देना, उसको हमने चार भागों में हमने फिर से बांटा था। पहला भाग हमने देखा कि वह नगद साख यानी कैश क्रेडिट के बेसिस पे करती है। दूसरा वह क्या करती है कि ओवरड्राफ्ट के बेसिस पे करती है। फिर तीसरा ऋण और अवधि के बेसिस पे करती है। अब इस ऋण और अवधि को उन्होंने दो भागों में बांटा, मांग और अवधि के बेसिस पे। मांग में क्या किया कि एफडीज और गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ को जमानत के तौर पर रखती है और उसके बाद फिर व्यक्तियों को ऋण देती है। लेकिन क्योंकि इसका नाम मांग ऋण है तो वह किसी भी समय, मतलब बैंक किसी भी समय मांग कर सकती है। और अवधि ऋण, अवधि ऋण में क्या हुआ कि जो व्यक्ति जिनको ऋण की आवश्यकता है उनकी व्यक्तिगत निधि या पूंजी या उनकी जो संपत्ति है उसको क्या किया जाता है, एज ए जमानत रखा जाता है। जैसे कि स्कूटर हुआ, ट्रक हुआ, मकान हुआ, मशीनें हुई, इन सबको एज जमानत रख करके वो क्या करते हैं, एक निश्चित कालावधि के लिए वो इनको ऋण देते हैं। और अंतिम हमने देखा कि विनिमय पत्रों का क्रय व कटौती करना। इसमें भी हमने देखा कि विनिमय पत्र जो इशू किए जाते हैं बैंकों के द्वारा, जब वहाँ पे लोन लिया जाता है तो उन्हीं विनिमय पत्रों के बेसिस पे ऋण दिया जाता है और जो अमाउंट डिसाइड हुई है उसी बेसिस पे किया जाता है। अब जितनी जल्दी उन विनिमय पत्रों पर लोन दिया जाएगा, अगर उसका ड्यूरेशन या समय बचा हुआ है तो उस समय क्या होगा, उतने समय की ब्याज की दर की कटौती करके क्या कर दिया जाएगा, उनको ऋण दे दिया जाएगा। लेकिन जैसे ही उन विनिमय पत्रों की समय पूरा होता है या कालावधि पूर्ण होती है, उन विनिमय पत्र पर जो धनराशि है उनको इन व्यवसायियों से वसूल कर लिया जाता है। तो बच्चों इस तरीके से हमने व्यापारिक बैंकों के प्रथम कार्य को समझा। आइए अब हम देखते हैं इसका सेकेंडरी फंक्शन या द्वितीय कार्य क्या है। आपने अभी तक व्यापारिक बैंकों के पहले कार्य यानी प्राथमिक कार्यों को यानी प्राइमरी फंक्शंस को जाना है। आइए अब हम इसके द्वितीय कार्य यानी गौण कार्यों को जानते हैं, जिसे हम इंग्लिश में सेकेंडरी फंक्शंस कहते हैं। प्राथमिक कार्यों के अलावा जो बैंक हैं वो क्या करती हैं, अन्य कार्य भी करती है जिनको सेकेंडरी फंक्शंस में लिया जाता है। ये एजेंट की तरह कार्य करती हैं, साथ ही साथ इसके अलावा और भी कई कार्य करती है जिसे हम इनके द्वितीय फंक्शन या द्वितीय कार्य के अंतर्गत पढ़ेंगे या जानेंगे।
तो आप जैसे कि स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसमें जो पहला कार्य दिखा रहा है वो एजेंट या एजेंसी के रूप में कार्य करता है। अब बच्चों इसमें क्या होता है, इसमें विभिन्न मदों का एकत्रीकरण और भुगतान होता है, यानी collection of pay and payments of various items. इसमें क्या करते हैं कि जो उनके ग्राहक होते हैं यानी कस्टमर, कस्टमर का बिल का पेमेंट करना या उनके किसी भी अगर उन्होंने किसी को मान लीजिए ऋण दिया है उस पर अगर ब्याज वसूलना है तो वो कार्य भी कौन करता है, ये बैंक्स करती हैं। इसके अलावा प्रतिभूतियों की खरीदी तथा बिक्री यानी purchase and sale of securities, अगर उनके कस्टमर्स किसी तरीके की जो सिक्योरिटीज़ हैं या प्रतिभूतियां हैं उनको ख़रीदना चाहती हैं या उनका विक्रय करना चाहती हैं तो वो सही रेट पे हो तो उनके एज ए मीडिएटर या उनके लिए एज ए एजेंट का काम ये बैंक्स करती हैं। इसके अलावा क्या करती हैं, वो एक ट्रस्टी और प्रबंधक की तरह भी कार्य करती हैं। उनको पूरा होल एंड सोल पावर उनके पास एज ए कस्टमर के द्वारा दिया जाता है कि भाई आप हमारे जो अकाउंट्स हैं या हमारे जो पैसे हैं उनको सही तरीके से उनका प्रबंधन करें, उनको कहाँ लगाया जाए या उनका कहाँ निवेश किया जाए ये आप देखें। तो एज ए एजेंट वो यहाँ पे भी काम करती हैं, साथ ही साथ वो रुपए भेजने का भी काम करती हैं। अगर कहीं किसी दूसरे अकाउंट में उनके उपभोक्ता को पैसे भेजने हैं तो उस सीन में भी या उस कार्य के लिए भी जो है बैंक उसमें संलग्न रहती हैं, उनसे जुड़ी हुई रहती हैं। साथ ही विदेशी मुद्रा में क्रय विक्रय करना हो यानी purchase and sales of foreign exchange, इसमें भी जो कार्य होते हैं एज ए एजेंट कौन कार्य करता है, जो ये बैंक, व्यापारिक बैंक के कार्य करती हैं। और संदर्भ पर लेटर ऑफ रेफरेंस का भी काम करती हैं। इसमें ये क्या करती हैं, जो अपने देश के व्यापारी हैं उनकी जो स्थिति है, इकोनॉमिक स्थिति, उनको दूसरे देश के लोगों से वाकिफ़ करवाती है। अगर उनको वहाँ जाकर के व्यापार करना है तो उस देश की सरकार से और व्यावसायिक संस्थाओं से जिनके साथ उनको व्यापार करना है। साथ ही साथ ये और क्या करती हैं कि दूसरे देश के जो व्यवसायी अगर हमारे देश के व्यवसायी के साथ मिलकर काम करना चाहते हैं या दूसरे देश के व्यवसायी हम हमारे देश में आकर व्यवसाय करना चाहते हैं तो दोनों ही सीन में वो क्या करती हैं कि एक लेटर ऑफ रेफरेंस रहता है, संदर्भ पत्र जो दोनों के लिए जारी करती हैं, जिसमें दोनों की जानकारी दी गई होती है। तो इस तरीके से जो है गौण कार्य के इस कार्य को भी जो है एज ए एजेंट वो पूरा करती है बैंक। फिर बात आती है बैंक ड्राफ्ट की। अब बैंक ड्राफ्ट क्या होता है? बैंक ड्राफ्ट एक ड्राफ्ट होता है जो कि एक स्थान से दूसरे स्थान, अगर आ, कह सकते हैं एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट, ये जो अकाउंट होंगे वो एक ही शहर में नहीं होंगे, ठीक है। तो एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में जब पैसे को ट्रांसफ़र करना है तो इस बैंक ड्राफ्ट का इस्तेमाल किया जाता है। ये जो बैंक ड्राफ्ट होती हैं ये पूरी तरह जो होती हैं अनादरित नहीं हो सकती, ये बहुत विश्वसनीय होती हैं और साथ ही साथ ये जो बैंक ड्राफ्ट होती हैं इनको जो है एक स्थान से दूसरे स्थान भेजा जा सकता है या एक बैंक से दूसरे बैंक ट्रांसफ़र किया जाता है। ये जो स्थान हम बता रहे हैं ये स्थान जो होते हैं एक ही शहर में नहीं हो सकते, इसलिए इसे बैंक ड्राफ्ट कहते हैं। अगर हम बैंक ड्राफ्ट की कुछ विशेषताओं को समझें तो बैंक ड्राफ्ट की तीन विशेषताओं को आप इस तरीके से समझ सकते हैं कि जो बैंक ड्राफ्ट है उसके माध्यम से धन जो है एक स्थान से दूसरे स्थान भेजा जाएगा। साथ ही साथ ड्राफ्ट जारी करने वाले जो बैंक होते हैं ग्राहक से ड्राफ्ट जारी करने के बदले कुछ कमीशन भी वसूल करते हैं। ये जो दूसरी विशेषता है ये बैंक टू बैंक रेफर करती है, ये डिपेंड करती है कि कौन सी बैंक जो है वो ड्राफ्ट जारी करने के लिए अपने कस्टमर से कितना कमीशन लेंगी। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि अगर जो कस्टमर है वो पुराना है और बहुत विश्वसनीय है तो वो इन ड्राफ्ट्स को जारी करने के लिए वो कमीशन भी नहीं वसूल करती। और जो तीसरी बात होती है कि ये जो ड्राफ्ट होते हैं इनके अनादरित होने का खतरा नहीं होता, मतलब इन्हें डिसऑनर नहीं किया जा सकता जब तक कि ये फ्रॉड ना घोषित किए जाएं। तो इस तरीके से हमने क्या समझा, बैंक ड्राफ्ट को भी जाना। बैंक ड्राफ्ट जानने के बाद अब आइए देखते हैं एक और इनका गौण कार्य होता है जिसे बैंकर्स चेक कहते हैं। बैंकर्स चेक क्या होता है, ये भी एक प्रकार का बैंक ड्राफ्ट होता है, बस इसमें जो दिक्कत आती है वो दिक्कत ये आती है कि जैसे हमने बैंक ड्राफ्ट में देखा था, क्या कहा, क्या कहा था मैंने कि इसमें जो स्थान होता है वो एक शहर से दूसरे शहर का होगा। उसी तरीके से बैंकर्स चेक में भी क्या होगा, धन को एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में स्थानांतरित किया जाएगा, लेकिन ये जो स्थानांतरण होगा उसमें शहर का बदलाव नहीं होगा, शहर सेम रहेगा, मतलब एक ब्रांच से उठकर दूसरे ब्रांच के अकाउंट में जाएगा, है ना, मतलब वहाँ पे शहर नहीं चेंज होगा, तब वहाँ पे बैंकर चेक को हम समझ सकते हैं, उस स्थिति में बैंकर चेक काम करता है। और अगर बैंकर चेक को कुछ विशेषताओं के माध्यम से अगर हम समझें तो कुछ विशेषताएं इसकी इस प्रकार हैं कि जो बैंकर चेक होता है वो एक बैंकर ड्राफ्ट की ही भांति कार्य करता है, जैसे मैंने आपको बताया। और दूसरी चीज़ है इनका जो भुगतान होता है उसी शहर में ही प्राप्त होता है जहां उसे जारी किया जाता है। जैसे मैंने बताया कि बैंक ड्राफ्ट को क्या किया जाता है, बैंक ड्राफ्ट में शहर बदल सकता है, लेकिन बैंकर चेक में क्या होगा कि इसमें शहर नहीं बदलेगा, इसमें क्या बदलेगा कि इसमें उसी शहर के दो ब्रांचेस में ही केवल क्या होगा, ट्रांजैक्शंस पॉसिबल होंगे। फिर तीसरी चीज़ है इसकी विशेषता कि इसमें भी जो बैंकर चेक होते हैं एज अ बैंकर ड्राफ्ट काम करते हैं और उनके भी अनादरित होने का खतरा नहीं होता जब तक कि वो फ्रॉड घोषित ना हो जाए। तो इस तरीके से हमने भी बैंकर चेक की विशेषता समझी। तो अभी तक गौण कार्य में जो हमने पहला क्लासिफिकेशन देखा या पहला वर्गीकरण देखा कि बैंक जो है एक एजेंट या एजेंसी की तरह कार्य करता है, उसमें हमने निम्न बिंदुओं की तरह जाना। अब गौण कार्य के ही हम दूसरे क्लासिफिकेशन की ओर बढ़ते हैं या दूसरे वर्गीकरण की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं कि ये जो वर्गीकरण है दूसरा वह कहता है सामान्य उपयोगिता की सेवाएँ। अब बैंक जो हैं अन्य सुविधाएँ भी देता है और वो सुविधाएँ कौन-कौन सी हैं? वो सुविधाएँ जो हैं वो इस प्रकार है जो कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। पहली सुविधा जो आप देख रहे हैं वो लिखा है इसमें लॉकर की सुविधा। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था लॉकर फैसिलिटी कब अवेलेबल होती है। इसमें क्या होता है, जो व्यक्ति लॉकर फैसिलिटी चाहता है वो जाकर के जिन बैंक्स में लॉकर उपलब्ध हैं वहाँ जाकर के अप्लाई कर सकता है, ठीक है। और इन लॉकर्स के लिए वो क्या करते हैं, हर साल एक छोटा सा अमाउंट चार्ज करते हैं। ये अमाउंट बहुत ज़्यादा नहीं होता, इस अमाउंट को चार्ज करते हैं। अब ये लॉकर फैसिलिटी होती क्यों है, सवाल उठता है। लॉकर फैसिलिटी इसलिए होती है कि यदि मान लीजिए मुझे ऐसा लगता है कि मुझे मेरे गहनों को और मेरे इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स को मैं घर में सेफ नहीं रख सकती, क्योंकि मैं और मेरी फैमिली के जो बाकी मेंबर्स हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा समय बाहर काम पे जाते हैं और घर हमेशा लॉक रहता है या वहाँ सेफ्टी कम है, तो मैं क्या करूँगी, बैंक में एक लॉकर जो है वो लूँगी और बैंक में अपने सारे इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स, जितने भी इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हैं, साथ ही साथ मेरे जितने भी आभूषण हैं जो मैं नहीं पहनती रेगुलर लाइफ में, मैं क्या करूँगी, गोल्ड के, डायमंड के जो भी हैं उनको मैं रख दूँगी उन लॉकर्स में। तो इससे क्या होगा कि मेरे सारे डॉक्यूमेंट्स और साथ ही साथ मेरे जितने आभूषण हैं वो सेफ हो जाएं। अब ये लॉकर की सुविधा को मैं कैसे यूज़ कर सकती हूँ, मुझे जो लॉकर अलॉट होगा उसकी एक की मेरे पास होगी और एक मास्टर की जो होती है वो उन लॉकर के बैंकों के पास होती है। अब वो बैंक तभी ऑपरेट कर सकता है या मैं तभी ऑपरेट उस लॉकर को कर सकती हूँ जब मैं स्वयं जाऊँ वहाँ पर अपनी की के साथ, और साथ में वहाँ पे एक रजिस्टर होता है प्रॉपर फॉर्मेट में, वहाँ एंट्री होती है। उस एंट्रीज़ को पूरा करने के बाद क्या होगा, आप जो मान लीजिए मैं ही उस लॉकर की ओनर हूँ, मैं जाऊँगी, वो मास्टर की से पहला लॉक खोलेंगे, देन उसके बाद सेकंड लॉक खोलेंगे। इस तरीके से लॉकर की सुविधा बैंक्स देती है और इस तरीके से हम लॉकर की सुविधा का इस्तेमाल कर सकते हैं और अपने कीमती आभूषणों के साथ साथ अपने इम्पॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स को भी उसमें सेफ रख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, जो दूसरा बिंदु है वो कहता है कि यात्री चेक या साख निर्माण, traveller cheque and letter of credits. इसमें क्या होता है, जो बैंक्स होती हैं यात्रा के समय लोगों का पैसा चोरी ना हो जाए या इस तरह की क्रियाओं से बचाने के लिए, इस तरह की एक्टिविटीज़ से बचने के लिए बैंक क्या करती हैं, उनको एक यात्रा चेक देती हैं, जिसके बेसिस पे वो लॉन्ग रूट पे भी ट्रेवल कर सकते हैं और साथ-साथ कैश रखने का भी जो झंझट है वो ख़त्म हो जाता है।
अगली बात आती है व्यापारिक सूचनाएँ एवं आंकड़े, बिजनेस इंफॉर्मेशन एंड स्टैटिस्टिक्स। अब यदि व्यवसायी को कहीं पैसा लगाना है, कौन से शेयर्स पे लगाना है, साथ ही ऐसी बहुत सारी सूचनाएँ होती हैं जो कि बैंक से प्राप्त हो सकती हैं। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया है कि बैंक में क्या होता है कि हम क्या करते हैं, फिक्स डिपॉजिट करते हैं, इसके अलावा हम आरडी करते हैं। तो ऐसे इसके अलावा भी और कई सारे हम एक्टिविटीज़ बैंक के थ्रू करते हैं और ये इसके लिए जो डेटा होता है वो कौन प्रोवाइड करता है, और इन्फॉर्मेशन, इन्फॉर्मेशन और डेटा दोनों चीज़ें जो प्रोवाइड करती है वो हमें बैंक करती हैं। इसके आगे बढ़ते हैं, जो चौथा हमारा सामान्य उपयोगिता की सेवाएँ हैं वो है धनराशि का स्थानांतरण, ट्रांसफ़र ऑफ कैश। एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में कैश को इजीली ट्रांसफ़र करना बिना हेराफेरी हुए या बिना किसी समस्या उत्पन्न हुए, इस स्थिति में धनराशि का स्थानांतरण भी एक इसका प्रमुख कार्य या प्रमुख सेवा के अंतर्गत आती है। फिर आती है विदेशी विनिमय कार्य यानी फॉरेन एक्सचेंज सर्विसेज। ये कार्य भी कुछ बैंक्स करती हैं जिनके पास वो ऑथराइजेशन होता है, मतलब गवर्नमेंट की तरफ से उनको ऑथराइज किया जाता है कि वो जो फॉरेन एक्सचेंज है उनको दिया जाए। मान लीजिए कोई विदेश से व्यक्ति आता है, अब जब विदेश से जब व्यक्ति आएगा तो वो वहाँ की करेंसी कैरी करेगा, मतलब वो वहाँ के पैसों को कैरी करेगा। अब वो भारत आता है तो भारत में जो रुपए चल रहे हैं वो वहाँ की करेंसी के थ्रू तो नहीं यूज़ हो सकते। मान लीजिए मुझे एक वाटर बॉटल खरीदनी है, मैं बाहर से मैं वहाँ की करेंसी कैरी कर, तो क्या मैं उस करेंसी को दे करके यहाँ की वाटर बॉटल खरीद सकती हूँ? क्या यहाँ के लोगों के लिए वो करेंसी मायने रखेगी जब तक वो रुपए में कन्वर्ट नहीं हो जाएगी? नहीं। तो क्या होता है, उस करेंसी को यहाँ के करेंसी में जब कन्वर्ट किया जाता है, कैसे कन्वर्ट किया जाएगा? जैसे कि डॉलर की वैल्यू क्या है, एक डॉलर बराबर कितना रुपए, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, एक डॉलर बराबर जो आज की स्थिति में है वो इतने रुपए हैं। तो मान लीजिए अगर मैं बाहर से आती हूँ, मेरे पास दस डॉलर है, तो मुझे इतने रुपए प्राप्त होंगे। और ये कौन देगा मुझे, ये कन्वर्ट करके कौन देगा मुझे? ये जो फॉरेन एक्सचेंज सर्विस की बैंक्स हैं, ये सर्विसेज ये बैंक्स प्रोवाइड करती हैं। ठीक है बच्चों, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इसका जो अंतिम जो फंक्शन है, सेकंड फंक्शन, गौण कार्य के दूसरे फंक्शन जो हमें सामान्य उपयोगिता की सेवाएं बात कर रहे थे, उसका जो अंतिम कार्य या फंक्शन है वो है निकासी गृह कार्य यानी क्लियरिंग हाउस सर्विसेज। अब इसमें क्या होता है, आज के डे टू डे लाइफ में आप देखते हैं बहुत से ट्रांजैक्शंस जो होते हैं या बहुत से लेन देन होते हैं वो साख पत्रों या चेक के माध्यम से होते हैं। लोग क्या करते हैं, एक दूसरे को चेक दे देते हैं और उनके बाद उनके ट्रांजैक्शंस या उनका लेन देन पूरा हो जाता है। लेकिन अब इन चेक्स पर काम करने के लिए इन बैंकों को एक साथ बैठना पड़ता है और उसके बाद ही ये चेक क्लियर होते हैं। तो ये जो कार्य होता है ये निकासी गृह कार्य के अंतर्गत आता है और ये जो प्रोसेस होती है वो थोड़ी टाइम टेकिंग प्रोसेस होती है। तो इस तरीके से हमने जो देखा कि गौण कार्य क्या क्या है, यानी सेकेंडरी फंक्शंस क्या है। हमने इसमें देखा कि गौण कार्य को दो भागों में क्लासिफाई किया गया या विभाजित किया गया या वर्गीकृत किया गया। पहला कार्य देखा हमने कि बैंक जो है एक एजेंट या एजेंसी की तरह कार्य करते हैं और उसके बाद हमने देखा जो बैंक्स होते हैं उनकी सामान्य उपयोगिता की सेवाएँ क्या हैं। हमने व्यापारिक बैंकों के दो कार्यों को देख लिया है। पहला है प्राइमरी फंक्शन यानी प्राथमिक कार्य, दूसरा है गौण कार्य यानी सेकेंडरी फंक्शन। हम तीसरे कार्य की ओर बढ़ रहे हैं जिसे इलेक्ट्रॉनिक बैंकिंग सर्विसेज भी कहते हैं या ई बैंकिंग भी कहते हैं। ई बैंकिंग के बारे में मैं आपसे बाद में चर्चा करूंगी, पहले हम आते हैं इलेक्ट्रॉनिक बैंकिंग सर्विसेज पे। अब बच्चों हम इलेक्ट्रॉनिक बैंकिंग सर्विसेज की जब चर्चा कर रहे हैं तो ये होती क्या है? सिंपल सी चीज़ है, अगर हम इलेक्ट्रॉनिक वे में जब ट्रांजैक्शंस करते हैं, मतलब एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट पैसे ट्रांसफ़र कर देते हैं, ठीक है, तो किसी भी रीज़न से चाहे, तो वहाँ पे क्या होता है, ये इलेक्ट्रॉनिक बैंकिंग सर्विसेज काम करती हैं। तो अभी जानना ये इम्पॉर्टेंट है इसमें कि कौन-कौन सी इलेक्ट्रॉनिक बैंकिंग सर्विसेज हम यूज़ करते हैं या इस्तेमाल करते हैं। सबसे पहले जो हम इलेक्ट्रॉनिक बैंकिंग सर्विस यूज़ करते हैं वो है इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र या ईएफटी जिसे हम कहते हैं। इसमें क्या होता है, एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में सीधा फंड ट्रांसफ़र होता है। ये दो तरीके से होता है, एक तो सीधी जमाएं होती है यानी डायरेक्ट क्रेडिट्स। इसमें क्या होगा, अंशों पे जो लाभांश मिलता है, साथ ही साथ ऋण पत्रों पर जो ब्याज होता है, कमीशन, वेतन और पेंशन, ये इसके अंतर्गत आती हैं। और जो दूसरा प्रकार होता है वो होता है सीधे नाम यानी डायरेक्ट डेबिट्स। ये इसमें इसके अंतर्गत क्या आते हैं, जो आप टेलीफोन के बिल्स पे करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी बिल पे, पे करते हैं, क्रेडिट कार्ड का बिल पे करते हैं, ये सारे जितने भी एक्सपेंसेस हैं या पेमेंट्स हैं वो सीधे नाम या डायरेक्ट डेबिट्स के अंतर्गत आते हैं। तो इस तरीके से इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र आपने जाना। अब इसके कुछ लाभ भी जान लेते हैं। देखिए, अब जैसे कि आपने जाना कि ये इतना इजी हो जाता है कि इसमें सबसे पहले क्या होता है, सबसे इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र में समय कम लगता है, साथ ही साथ समय पर भुगतान होगा और रास्ते में हानि होने की संभावना नहीं है। मतलब आप जब भी कोई ट्रांजैक्शन कर रहे हैं तो उस समय आप सोच समझ के ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, ठीक है।
फिर नकदी में कोई हेरा फेरी नहीं, डिजिट्स पे सब काम होता है, क्योंकि ये पूरी बात डिजिटल है। जैसे कि आपने देखा होगा, आप पेटीएम यूज़ करते हैं या गूगल पे यूज़ करते हैं, आप किसी को पचास रुपये भी ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो विजिबल है कि वो पचास रुपये है। पाँच हज़ार भी आप ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो आपको विजिबल है कि उसमें कितने ज़ीरो लगे हैं, ठीक है, पाँच हज़ार में तीन ज़ीरो लगे, तो आप मतलब मेंटली रूप से क्लियर हैं कि आप कितना ट्रांसफ़र कर रहे हैं, है ना। तो ये जो होता है इसमें एक लिमिट होती है हालांकि, लेकिन फिर भी इसमें क्या होता है, नकदी की कोई हेराफेरी नहीं होती। फिर बात आती है प्रयत्न रहित व्यवहार। इसमें बहुत ज़्यादा प्रयत्न करने की ज़रूरत नहीं है, आप यहीं बैठे बैठे आप अपना मोबाइल निकालिए। आजकल मोबाइल बहुत ही कॉमन है, मोबाइल में इतने बहुत सारे ऐप है जिसके थ्रू आप क्या करते हैं, इस ई बैंकिंग सर्विसेज को यूज़ करते हैं। बहुत से वेब ब्राउज़र हैं उनको यूज़ करते हैं। इवन जो बैंक के खुद के पोर्टल्स बैंक ने या ऐप्स बना के रखे हैं, उन एप्लीकेशंस को यूज़ करके भी आप क्या कर सकते हैं, बड़े अमाउंट को ट्रांसफ़र कर सकते हैं बैंक टू बैंक, है ना। तो इसमें क्या होता है, ये प्रयत्न रहित व्यवहार रहता है, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है, जो कस्टमर है या ग्राहक है किसी भी बैंक का, उसको लंबी लंबी लाइनों में जाकर नहीं लगना पड़ता, उसको वेट नहीं करना पड़ता कि नहीं मुझे पैसे डालने हैं या मुझे फंड की ज़रूरत है, पैसे निकालने हैं। फिर पत्र व्यवहार पर भी खर्च नहीं होता। जैसे कि आप मान लीजिए, जैसे होता आया है कि आप बैंकों में पैसे डालने जाएंगे, ठीक है, अगर आपने इलेक्ट्रॉनिक ट्रांसफ़र किया तो तुरंत चला जाएगा, लेकिन अगर आप अगर आ, किसी अकाउंट में पैसा डालने जा रहे हैं तो उसमें क्या आता है, एक वहाँ पे स्लिप मिलती है, उसमें आपको पूरा राइटिंग वर्क करना पड़ता है, जिसमें आपका कॉन्टैक्ट नंबर रहेगा, फिर आपको जिस अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र करना रहेगा वो, फिर आपका नाम पूछेगा, फिर आप चेक दे रहे हैं, कैश दे रहे हैं, चेक दे रहे हैं तो चेक की डिटेल्स मांगेगा, कैश दे रहे हैं तो कैश की डिटेल्स मांगेगा। लास्ट में अगर आपका पैन कार्ड है तो पैन नंबर ही मांगता है, आपके हस्ताक्षर मांगता है। ये राइट हैंड साइड में। फिर लेफ्ट हैंड साइड में भी सेम फिलिंग आपको करनी है, है ना, पूरा फिलअप एरिया होता है उसको पूरी तरीके से आपको भरना है। तो ये जो पेपर वर्क होता है ये यहाँ पर कम हो जाता है, कहने का मतलब। इसके अलावा भी और कई पेपर वर्क होते हैं, ये तो मैंने इन शॉर्ट आपको समझाया कि एक एग्जाम्पल लेकर के कि इस तरह का पेपर वर्क होता है। तो ये जो पेपर वर्क होते हैं ये भी कम हो जाते हैं। अब हमने पहला इलेक्ट्रॉनिक बैंकिंग सर्विस देखा, वो है इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र EFT। दूसरी बात आती है ATM यानी स्वचालित teller machine, automated teller machine. ये बहुत ही आजकल सभी लोग इस चीज़ को जानते हैं, आप लोग बहुत ATM use करते हैं। क्या करते हैं, डेबिट कार्ड का यूज़ करके आप ATM use करते हैं। ये 24 फोर इंटू सेवन वर्क करता है। अब ये 24 फोर इंटू सेवन क्या होता है, 24 जो होता है 24 घंटे और 7 मतलब हफ्ते में सातों दिन काम करता है, ठीक है। इसमें क्या किया जाता है, आपके अकाउंट को लिंक कर दिया जाता है।
आपका अकाउंट आधार कार्ड से लिंक होता है और उसके बाद आपके जो कार्ड है उसमें सारे डिटेल्स लिखे रहते हैं जो रिक्वायर्ड है और आपके अकाउंट को लिंक कर दिया जाता है। आप जब एटीएम मशीन में अपने कार्ड को स्लॉट के स्लॉट में आप कार्ड को डालते हैं और फिर उसके बाद आपका पिन नंबर होता है, आप अपना पिन नंबर डालते हैं और आपका फिर जितना अमाउंट आपको चाहिए आपके अकाउंट में वो अमाउंट अवेलेबल होना चाहिए, ठीक है। ये इसमें बहुत इंपॉर्टेंट बात है। अगर वो अमाउंट अवेलेबल है तो आप उसको तुरंत के तुरंत निकाल सकते हैं। और एक चीज़, आजकल एटीएम मशीन में क्या हो रहा है, न कि केवल उसमें से पैसे निकाले जा सकते हैं बल्कि साथ ही साथ एटीएम मशीन में अपने अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र भी किए जा सकते हैं, जो कि ये नई टेक्नोलॉजी अभी आविष्कार हुई है या ये नई टेक्नोलॉजी का अब यूज़ होने लग गया है। तो इस तरीके से आपने क्या किया, आप एटीएम का यूज़ करके फास्ट ट्रांजैक्शन करने लगे। यहाँ पे भी आपको लंबी लाइनों में खड़े होने की कोई आवश्यकता नहीं है। फिर बात आती है डेबिट कार्ड की। डेबिट कार्ड जैसे मैंने बताया, इसका यूज़ आप एटीएम कार्ड की तरह भी करते हैं, ठीक है। इसमें बहुत सारे डिटेल्स मांगे जाते हैं कि इसका अवधि, कालावधि कब तक का रहेगा, इसमें एक नंबर दिया रहता है। साथ ही साथ ये डेबिट कार्ड कौन धारक है या इसका ऑन ओनर कौन है उसका नाम भी दिया रहता है और इस डेबिट कार्ड का एक पर्सनल नंबर होता, होता है। तो इस तरीके से डेबिट कार्ड का निर्माण होता है। अब डेबिट कार्ड क्यों यूज़ किया जाता है? डेबिट कार्ड जो है पैसों को निकालने के लिए यूज़ किया जाता है। अब जो मैं कह रही हूँ कि ये जो डेबिट कार्ड है वो किससे लिंक होता है? बैंक के अकाउंट से लिंक होता है, जिस भी बैंक का डेबिट कार्ड होता है, और उससे आप जो भी चाहें शॉपिंग वगैरह कर सकते हैं। ये इससे सारी एक्टिविटीज़ बहुत इजीली परफॉर्म हो जाती हैं। आपने कई बार देखा होगा कि पेट्रोल पंप पर भी कई लोग अपने डेबिट कार्ड का यूज़ करके क्या करते हैं, डेबिट कार्ड को स्वैप करते हैं और उससे पेमेंट कर देते हैं। तो ये होता है in short electronic banking services का इस्तेमाल करना। आज के कोरोना काल में अगर आप बिना टच किए सारे ट्रांजैक्शंस कर रहे हैं तो ये बहुत ही अच्छी बात है, है ना, क्योंकि आप ज़्यादा लोगों से अगर संपर्क में आएंगे तो ये आज के समय में हानिकारक है। तो इस सिचुएशन के लिए भी साथ ही साथ जो मैंने आपको बताया कि इलेक्ट्रॉनिक बैंकिंग से क्या-क्या फ़ायदे हैं, उन सब रीज़न से भी क्या है कि ये फैसिलिटीज़ डेबिट कार्ड की, एटीएम कार्ड की या इलेक्ट्रॉनिक बैंकिंग सर्विसेज बहुत ज़रूरी मानी जाती है। अब बात आती है क्रेडिट कार्ड की। जो क्रेडिट कार्ड होता है बच्चों, जैसे कि मैंने आपको एक बार और बताया था कि ये एक ओवरड्राफ्ट सुविधा की तरह कार्य करता है। इसमें क्या होती है, इसमें आपको लिमिट दी जाती है, ठीक है, इसमें आपको लिमिट दी जाती है, आप उतना ही एक्सपेंस कर सकते हैं। ये पैसे जो है बैंक जो है वो अपनी तरफ से खर्च करेगी। मान लीजिए मैं जो है शॉपिंग करने जा रही हूँ, ठीक है, मैं मैं इस क्रेडिट कार्ड का यूज़ करती हूँ और क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करती हूँ। क्रेडिट कार्ड से पेमेंट हो गया, लेकिन ये डिडक्ट कहाँ से होगा? बैंक से डिडक्ट हो जाएगा। लेकिन इस पर क्योंकि बैंक ने सारे पैसे दिए हैं तो इस पैसों पर मुझे ब्याज भी देना पड़ेगा, क्योंकि वो मेरे अकाउंट से नहीं कटा है, वो बैंक के अकाउंट से ही क्रेडिट हो गया है पैसा। अब मुझे क्योंकि बैंक को वो पैसे वापस करने हैं, तो उस सिचुएशन में क्या होगा? उस सिचुएशन में ये होगा कि बैंक अपने, बैंक ने जो पैसे खर्च किए मेरे शॉपिंग पर, उस पर जो उचित ऋण, उचित ब्याज है वो भी ऐड करेगी और साथ ही साथ वो टोटल अमाउंट जो है मुझे जमा करना पड़ेगा। तो क्रेडिट कार्ड भी डेबिट कार्ड की से थोड़ा भिन्न होता है, लेकिन उसमें जो अंकन होते हैं, जो मुद्रांकन किए जाते हैं, या हम कह सकते हैं जो लिखावट होती है लगभग सेम होती है, उनमें भी नंबर होता है, उसमें भी क्रेडिट कार्ड होल्डर का नाम होता है, साथ ही साथ उसमें भी कुछ नंबर्स दिए जाते हैं, उसका भी पिन होता है। और सबसे बड़ी बात, बैंक जिन कस्टमर्स या ग्राहक पर यकीन करती है या विश्वास करती है कि नहीं ये अपने क्रेडिट कार्ड का जितना भी बिल है वो बाद लेटर ऑन पे कर देंगे, ज़्यादातर उन्हीं अपने कस्टमर्स को वो ये क्रेडिट कार्ड इशू करती हैं। तो इस तरीके से आपने क्रेडिट कार्ड भी जान लिया। अब बात आती है टेली बैंकिंग। टेली बैंकिंग क्या होगी? जैसे सिंपल है, जैसे कि आपको समझ में आ रहा है, टेली मतलब टेलीफोनिक, मतलब आपने कॉल किया, आपने सो एंड सो बैंक में कॉल किया और अपने अकाउंट के बारे में जानकारी चाहते हैं, तो इस सिचुएशन में इसे हम क्या कहेंगे? टेली बैंकिंग कहेंगे। फिर लास्ट जो बात आती है वो है कोर बैंकिंग की। अब इसे हम सीबीएस भी कहते हैं, जिसे कोर बैंकिंग सॉल्यूशंस कहते हैं। कुछ एक बैंक्स जो हैं वो इस फैसिलिटी को यूज़ करती हैं जो ऑल ओवर इंडिया वर्क करती हैं, या जिनके पास ये अथॉरिटी है कि वो सीबीएस यूज़ करे, वो बैंक्स क्या करती हैं, अगर आपके अकाउंट उन बैंक्स में हैं तो आप क्या कर सकते हैं, आप दूसरे ब्रांचेस से भी या इंडिया के किसी भी स्टेट के उस बैंक से अपने जो जहाँ अकाउंट खोला है उस अकाउंट को ऑपरेट कर सकते हैं। मान लीजिए आपके, मान लीजिए मैं रायपुर में हूँ और मेरा सीबीएस बैंक में अकाउंट है। इस सिचुएशन में क्या होगा, अब मैं जाती हूँ ट्रैवलिंग के लिए या मैं किसी वजह से चली जाती हूँ अहमदाबाद या नागपुर, किसी भी सिटी में, उस सिटी में जा कर के मुझे पैसे निकालने हैं तो क्या करना पड़ेगा मुझे? सिंपल सी चीज़ होगी कि मैं उस सीबीएस बैंक के एक ब्रांच में जाऊंगी जिस भी शहर में हूँ मैं, वहाँ से जा कर के मैं वहाँ की फॉर्मेलिटीज़ कंप्लीट करूँगी और वहाँ से ट्रांजैक्शंस इजीली कर लूँगी। तो ये कोर बैंकिंग सोल्यूशन होता है।
आइए हम इसकी कुछ विशेषताओं को देख लेते हैं। जो पहली विशेषता है वो कहती है सीबीएस शाखा में रोकड़ निकलवाने की सुविधा होती है। जैसे कि मैंने आपको बताया, आप किसी भी शहर में रहें अपने अकाउंट से मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। उसके बाद सीबीएस शाखाओं में लगातार फंड हस्तांतरित की सुविधा होती है। फिर सीबीएस शाखा पर पासबुक पूरी करवाने की सुविधा, मतलब आप उसकी शाखा में जाकर के अपना जो पासबुक है उसको कंप्लीट करा सकते हैं। इसके बाद सीबीएस शाखा पर बनवाई गई जो कॉरपोरेट लिमिट है उसका संचालन भी किसी भी सीबीएस शाखा से कर सकते हैं। इस तरीके से बच्चों आपने क्या किया, जो प्राइमरी फंक्शन है साथ ही साथ सेकेंडरी फंक्शन और उसके बाद आपने ये जो अंतिम कार्य है ई बैंकिंग का कार्य उसको समझा और जाना है। आइए अब देखते हैं कि एनईएफटी और आरटीजीएस क्या होता है।